बीजेपी में ये हो क्या गया? जिस पार्टी के सबसे बड़े कारेकरता को पैर छूने तक नहीं देते, उस पार्टी के एक सांसद ने कारेकरता का अपमान कर दिया है. कारेकरता से पैर दुलवाए, कारेकरता को धुले हुए पैर का पानी पीने दिया. ये बीजेपी के साड़े दस करूर कारेकरताओं का अगर अपमान नहीं है तो बताइए और क्या है ये जो कहानी है ये जारखन के गोड़ा के बीजेपी सांसद निशिकान दूबे की है निशिकान दूबे आपको याद होगा वो सांसद है जिनको 2018 का यान इसी साल का बेस्ट सांसद चुना गया है निशिकान दूबे को अपने किये पर रत्ती मात्र भी अफसोस नहीं है वो कारेकरता का महिमा मंडन कर रहे है भगवान कृष्ण का जिक्र करके अपने पाप छिपाने की कोशिश कर रहे है तस्वीर जो है वो गोड़ा के कन भारक ही है हम आपको तस्वीर दिखाएंगे जहां पर रविवार को कारेकरता पवन साह ने इन चाहिख सकते हैं पश्षते हुए जो की कारे करता है बश्चयक्र के सांसद निशिक्र कथ रहा जो बदो Ici और मोगा था वो पूल का शिलानी न्यास करने पहुचते थे या अब देख सकते हैं पैर पोचते हुए पवंसा जो की कारेकर्टा है बीजेपी के सांसद निशिकान दूबे के कोड़्टा से सांसद है निशिकान दूबे और अब देखे पैर धोकर उस पानी को पी रहे हैं कारेकर्टा तो जो कर रहे हैं सौकर रहे हैं लेकिन सांसर महोदै जो बलकुछ सामने बैठे हैं उनको इस बात का तनेक मातरों भी ना तो अफसोस है नददोक है बलकि कारेकर्टा ने जो किया उसका महिमा मंडन करते हुए बीजेपी सांसर निशिकान दूबे एक बार फिर सें तस्वीरों को देखे निशिकान दूबे के पैर जिसको ये कारेकरता पवनसा धो रहे हैं बीजेपी के कारेकरता पहले पैर होते हुए कारेकरता को देख रहे हैं अब निशिकान दूबे के पैरों को पोच रहे हैं पैर पोचते हुए कारेकर्टा पवंसा और अब देखिया जिस पानी से पैर धोए ठाली के उस पानी को पीते हुए कारेकर्टा पवंसा बीजेपी के साड़े दस करोड कारेकरता जिने बीजेपी में खुद प्रधान मंतुरी नरेंदर मोदी से लेकर अध्यक्ष आमित शाह रीड मानते हैं पार्टी की क्या उन कारेकरताओं के साथ ये सही तरह का व्यावार है और मैं आपको बता दूँ इसी मंच पर अमित मंडल जी भी मौझूद थे ये गोड़ा से बीजेपी के विधायक है जब ये पूरा खटना करम चल रहा था तो अमित मंडल जी महीं मौझूद थे हमारे साथ फोन लाइंग पर जुड़ गए हैं अमित मंडल जी अमित मंडल ज पैर दूते हैं और उसी पानी को पीते हैं ये किस तरह का संवान है जी नमस्के मैं एविधी न्यूज को बताना चाहूंगा कि कल एक पूल का स्लन्याथ था और मानिय सांसर जी वहां मौझूद थे महीं मौझूद था और एक कारिकरता है हम लोगों का पवंसा तो उन्हों खाली मंगाया थाली में पानी देखे यहां पर सांसर जी सामने रखा तो हम लोगों को लगा कि एक जारकन की संस्कृती है सब्यता है इसमें लोगों का पाओं दोया जाता है लेकिन उसके बाद पीने की प्रस्रिया उन्होंने चालो की वह बहुत ही स्पॉंटेनियस थाव तो पिसी में रोक नहीं पाया तो हम लोगों को सामने हुआ लेकिन इतनी जल्दी हुआ कि हम लोग भी रियलाइज ने कर पाई कि आच्छली ऐसा हो सकता है तो जिसके कारण जगटना करती इसका हम लोग सब खंडन करते माने सांसर भी इसका खंडन करते मैं भी खंडन करता अमित मंदल जी आप खंडन करता है इस बात का लेकिन निशिकान दूबे जो गड़ा से सांसर है आप आँसे विधायक है निशिकान दूबे ने तुँ एक तरह से महिमा मंधन किया था उसी के तहत इसने ये काम किया अपनी खुशी का इज़ार किया विधायक वहाँ पर आप मौजूद थे सांसर निशिकान दूबे मौजूद थे आप लोग चाहते तो कारेकर्टा को रोक सकते थे मैं देखे जैसा है मैंने पहले भी कहा वो थाली लाए उसमें पानी का एक धारकंड की सब्यता है संस्कृती है मैमान कैसे अदर किया जाता है लेकिन उसके बाद हम लोग भी यह रेलाइज नहीं कर पाए कि वो एक्शली में पानी पी जाएगा जिसके कारन हम लोग के पास इतना कम समय का रियाक्शन देने का कि हम लोग रोक नहीं पाए उसके तो हम लोगों को फिर भी लग रहाता है कि वो एक जो संस्कृती सब्यता होती है उसके उसी के दर्मियान बाते होंगी लेकि यह कुछ जादा हो गया अमित मंडल जी आप जेसे यांपर खेच जता रहा है यह चाहिए यह पानी पीने की बात जो थी इस बात को बहुत आगे ले जाना था जो संस हать ने शिकान दूबे है उन्हें वेकिई भी इस बात का इस तरह से खंडन नहीं किया है तो कही ना कई हम लोगों का उपर का लीडर्शिप चाहिए कि कोई हरकत ना उपाए और शी कान पालन हम लोगों करना वहीं हम लोग करेंगे अमिद मंदल जी आपने बहुत अच्छी बात कई मैं इसी से आगे बढ़ाना चाहूंगी जैसा कि हमने कई बार तस्वीरे देखी हैं खुद प्रधान मुंतरी नरेंदर मोदी कभी किसी को पाव नहीं चीरने देते उनका बहुत एक बहुत सपष्ट विचार रहा है कि सबका सम्मान होना चाहिए आपको लगता है मंच पर आप भी मौजूद थे हम आपको देख पा रहे हैं निशिकान दूबे मौजूद थे आप लोग रोक सकते थे यह सब कुछ होने से आप लोग रोक करते हैं तो करेंगे लिएक्शन टाइम बहुत ही कम आम लोगों के लिए कही पर मैं भी जाता हूँ आदिवासे समाज में ठाली परमपर होती है पानी के साथ पांज होने की वहां तक सब जायज होता है लेकिन इसके बाद जो पीने ठाली प्रत्रियाती इसमें रियाक्शन टाइम इतना कमता और हम लोग खुद नहीं समझ पाएं कि वह कारीकरता ऐसा आप मेरे साथ बने रही है अमित मंडल जी क्योंकि आप जो पूरा घटना करम है उसको समझा भी रहे हैं आप खुद वहां मौझूद थे हम तस्वीरों में आपको देख पा रहे हैं लेकिन प्रधान मंतुरी नरेंद्र मोदी जिसका जिक्र गोड़ा से बीजेपी के पाहिर किया जाए और यही बात अमित मंडल भी अभी कह रहे है तो और इसलिए सवाल भी उठ रहा है कि साड़े 10 करोर कारेकरता जो हैं बीजेपी के क्या उनका एक तरह से अपमान नहीं है अगर किसी का पाउन धो करके उस पानी को पिया जा रहे देखिए नरेंद्र मोद मना करते हुए कि पैर मत चूए आप और ये प्रधान मंतरी का हर जगे इसी तरह का उनका स्टांड रहा है आम तोर पर जो लोग पैर चूने की कोशिश करते हैं उन्हें वो मना करते हैं अशोक दोहरे सांसद आप देख रहे हैं एक तस्वीर हम आपको और दिखाते हैं प् प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने पहनाई तो ये एक तस्वीर आप देख रहे हैं प्रधान मंतरी की जो की BJP के एक बड़े नेता के तौर पर देश के प्रधान मंतरी के तौर पर आपके सामने मौजूद उन्होंने चरन पादुका पहनाई उनके चरन अगर कोई छोने की कोशिश करे उनके पैर तो उससे इंकार करता है प्रधान मंतरी लेकिन उसी पार्टी के सांसद निशिकान दूबे जो की गोड़ा से सांसद हैं उनके पैर धोकर पाव पोच कर उस प निशिकान दूबे ने कारेकरता को ऐसा करने से रोका नहीं बलकि फेस्बुक पर पोस्ट डाला और जितना संभव हो सकता है उतना इस बात का महमा मंदन कर रहा है निशिकान दूबे क्या कह रहे हैं हम आपको बता दे आज मैं अपने आपको बहुत छोटा कारेकरता समझ बीजेपी के महान कारेकरता पवंसाह ने पुल के शिला न्यास की खुशी में, हजारों के सामने मेरे पैर धोये अपने वादे के अनुसार खुशी से पियाँ нिशिकान दूबे रोक नहीं सकते थे कारेकरता को यह सब करने से, सम्मान का यह कौन सा धरीका है कि आपकि किसी जो विवात खड़ा कर रहे हैं उनकी मानसिक्ता पर सवाल उठा रहे हैं और क्या कह रहे हैं वो भी आपको बता दे अपनों में श्रेश्टा बांटी नहीं जाती और कारेकरता यदि खुशी का इज़ार पैर धोकर कर रहा है तो क्या घजब हुआ उन्होंने जनता के सामने क समखाई थी उनको ठेस ना पहुँचे इसलिए सम्मान किया पैर धोना तो जारखन में अथिती के लिए होता ही है सारे कारेकरमों में आदिवासी महिलाएं क्या ये नहीं करती है इसे राजनतिक रंग क्यूं दिया जा रहा है पैर अथिती के धोना गलत है अपने पुर्ख जेते हुए कि ये अती हो गई थी कारेकरता इस तरह से पैर धोकर उस पानी को पीएं रेक्शन टाइम बहुत कम था वरना उन्हें रोग दिया जाता हमारे साथ बीजेपी से सांसद उधितराज जी इस वक्त फोन लाइन पर जुड़ गए है उधितराज जी आपकी पहली प्रितिक्रिया में चाहूंगी खबर तो आप तक पहुंच गई होगी बीजेपी के सांसद है निशिकान दूबे और जब एक कारेकरता में पुल के शिलानास के लिए पहुंचे तो बीजेपी के ही कारेकरता उनके पाउं धोते हैं पोचते हैं उसी पानी को पीते हैं मैं उसको उचित रही मानता हूँ, इमानवता को शारबसार करती है, कोई तरिधा बस या कोई उमर में बड़ा है, कोई जाती में बड़ा है, उसके आधार पर या किसी आधार पर किसी का पाहर नहीं दोना चाहिए, मैं तो पने बाप का भी पायद नहीं दोने का पक्षिन होना मैं कोई धोया हूँ, और मैं पाउगी नहीं चुआ अपने बाप का कभी, इसलिए कि सम्मान दिल में होता है, दिखाया नहीं जाता है, और मेरा जो दिल में, यहां पाउँ छूने वाले पाउँ भीच लेकर हैं तो अब साइंटिफिक टेंपरमेंट का जवाना आया है और तर्ग का जवाना है सब अपा सारे सिरिजिन समान है तुम्दान के अंपार सभी पिर जिन समान है अब पुरानी परंपरा हैं कभी रही हो लेकिन उन परंपराओं को अब जालू नहीं रखना चाहिए यह इससे कही समात के अंदर भेद्भाव का संदेश जाता है मैं उनके संदर में नहीं कह रहा हूं तो उदित राज जी आप बहुत साफ कह रहे हैं कि भेद्भाव की भावना जाती है यह हुना नहीं चाहिए लेकिन यह जब सवाल उठाय जा रहे है अलग-अलग हलकों से क्योंकि पर पोस्ट के माध्यम से लिख रहे हैं आप क्या कहेंगे? इन परमपराओं से कहीं न कहीं भेद्भाव की भुगाती हम लोग तो आफसर तीन जपान, सौथ कोरिया, एरोप और अमेरीका की तरक्की की चर्चा की यह वगए रहे नहीं पाते हैं लेकिन इस तरह की समंसी ख्याल क्या वहां है तो टमपरामेंट पे उसी तरीके से लान यह वाजब सवाल आप उदितराजी उठा रहे हैं, आपको लगता है कि मंच पर मौका था सांसन, निश्रिकान, दूबे के लिए कि वो चाहते तो कारेकरता को ऐसा करने से रोक सकते थे? मुझे लगता है कि उनको रोकना चाहिए था, मैं एक दो बार गुस्री में अपने कारेकरताओं को बुरा भला करते का हूँ, मैं अपना मेरे हाद तेंसे चार सो लोग आते हैं, और जो पांग सुता है, उससे इतनी दिल से अंदर से नखरत होती है, कि ये मुर्दा है क्यो पांग सुरह है मेरा पांग, मार मेरे कार्याले में पता लगा है कई बार को मैं इतने आवेश में आगया कि कई बार ऐसा लगा कि हम पीते हैं उनको, बार बार जब की कहा जाता है कि पांग नहीं छुना है, लेकि दस-साच रोज ऐसे आ जाते हैं, इसना तखलीद से जा सकता है, कि जो देख गुषित हुए हैं, उस तरह की परंपरा है, बिल्कुल, तो ये साफ बात है उदितराज जी कि आप भी मानते हैं कि ये सही नहीं है, समाज में बहुत भेदभाव का संदेश देता और आप सवाल उठा रहे हैं कि निशिकान दूबित चाहते तो इ निशिकान दूबे जो की गोड़ा से सांसद हैं, कारेकता उनके पैर धोकर उस पानी को पीते हैं और निशिकान दूबे कहते हैं कि इसमें दिक्कत क्या है, कारेकता अपने खुशी का इज़ार कर रहे हैं, अगर कोई सवाल उठाएगा तो वो उनकी घटिया मानसिक्ता द इनको लगता है कि यह ठीक है, अब आप बताएगा कि हम लोग ने जो अजादी किसले जीता है, कि यह सब जो है कि कोई पैर दो करके उसका पानी पी लें, यह जाती प्रता को बढ़ा देंगे, उसी के चलते हुए जो है, वानुसुचित जालित समाज के ओपर हमला हो रहे ह जाती प्रता को बढ़ावा देने जैसा है और इस तरह की टिपड़ी भी कोई नहीं करेगा, अगर इस तरह से पैर धोय जा रहे हैं, तो इसे कैसे जायस ठहराया जा सकता है, शुक्रिया आपका डॉक्टर एजे कुमार हमारे साथ जुडने के लिए जारकर कॉंग्रेस की अध्धेक्ष को आप सुन रहे थे और साथी सा सांसद उधितराज को भी आपने सुना, दोनों का सिरे से ये कहना कि जो कुछ निशिकान धूबे के सामने हुआ, जो कारेकरता ने किया वो सही नहीं था, और हम सवाल ये उठा रहे हैं कि बीजेपी में साड़े दस करोड कारेकरताओं का क्या ये अपमान नहीं है कि एक सा सांसद महोदय इसे रोकने के लिए कुछ करते भी नहीं, बलकि इसका महिमा मंदन कर रहे हैं